आज की ये वीडियो आप सबके बहुत काम आने वाली है, क्योंकि अगर आप खुद का भी business शुरू करना चाहते हैं या फिर आप इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो आज ऐसे 10 business ideas हम डिस्कस करने वाले हैं इस वीडियो के अंदर जो मेरे हिसाब से कभी फेल नहीं होते। ऐसे बिजनेसेस जो आपको हमेशा ग्रो करते हुए देखेंगे, जिनकी डिमांड कभी खत्म नहीं होगी। सो अगर आपको खुद का भी कोई business करना है, इनफैक्ट आपको इन्वेस्ट करना है, तो आप ऐसी कंपनीज में इन्वेस्ट कर सकते हैं जो इन बिजनेसेस के ऊपर काम करती हैं। अब देखिए, सबसे पहले यहां पर लिखा हुआ है टोबैको। अब इंडिया के अंदर टोबैको की बात करें, फूकने वाले टोबैको की मतलब सिगरेट की बात करें या च्यूइंग टोबैको की बात करें मतलब गुटखे की, बहुत बुरी चीजें हैं, हम सबको पता है, पर ये इंडस्ट्री अब खत्म नहीं हो सकती। ये इंडिया की बिल्कुल बेस लेवल तक जाके घुस चुकी है। आप देखिए आज की रेट में कोई भी यूथ इससे बचा नहीं हुआ। बहुत कम ऐसी पॉपुलेशन है जो टबैको का कंज्यूमर नहीं है, अगर वो एक एडल्ट के अंदर आ रहा है तो। अब अगर ऐसी कोई चीज जिसकी डिमांड इतनी ज्यादा है और लोग इसे छोड़ेंगे नहीं, तो एज अ business ये बहुत प्रॉमिसिंग है। मैं कई ऐसे लोगों को जानता हूं जो डिस्ट्रीब्यूटर्स हैं, टबैको के अंदर डिस्ट्रीब्यूटर्स हैं, रीजनल डिस्ट्रीब्यूटर्स हैं, स्टेट लेवल पे डिस्ट्रीब्यूटर्स हैं, और वो हाथ भी नहीं लगाते सिगरेट को, अल्कोहल को, इनफैक्ट च्यूइंग टबैको को हाथ भी नहीं लगाते, पर वो कहते हैं हमारा business है और वो बहुत पैसे कमा रहे हैं, क्योंकि उन्हें पता है लोग तो इसे कंज्यूम करेंगे। अब वो खुद नहीं करते बट उनका business है, और ये business आपको समझ आ रहा है कि एक बहुत अमेजिंग business है, क्योंकि लोग इसके लिए हमेशा पैसा खर्च करने वाले हैं। तो जिस चीज के लिए लोग हमेशा पैसा खर्च करने वाले हैं, चाहे कुछ हो जाए, देश में कुछ भी हो जाए, ये इंडस्ट्री हिलती हुई मुझे नहीं दिख रही। Number one. Number two, alcohol. Again मैं ड्रिंक नहीं करता, बहुत सारे लोग होंगे जो ड्रिंक नहीं करते होंगे, पर फिर ज्यादातर लोग, ज्यादातर एडल्ट पॉपुलेशन हमारी ड्रिंक कर रही है। आज की डेट में आप सॉन्ग्स देख लीजिए, उसमें कल्चर बन गया है, कोई चार बोतल वोडका काम मेरा रोज का,
चार बोतल वोदका, काम मेरा रोज का।
तरीके से लोगों को कितना इन्फ्लुएंस किया जा रहा है। ये सॉन्ग्स का इंपैक्ट ना आज की जो नई जनरेशन है उस पर बहुत ज्यादा होता है। उन्हें लगता है यार ये तो कॉमन है ना, ड्रिंक करना is very common, it is very cool. लोग बहुत कूल समझते हैं हाथ में एक ग्लास लेके घूमने को, पर आप वो कूल हो या ना हो, मैं अच्छा समझता हूँ नहीं समझता हूँ, लोग तो अल्कोहल कंज्यूम करेंगे। ऐसी कंपनीज जो अल्कोहल मैन्युफैक्चर कर रही हैं, पैसा कमा रही हैं, लोग ऐसी कंपनीज को पैसा दे रहे हैं। इनफैक्ट आप बहुत छोटे लेवल पर भी देखिए, किसी की अपनी कोई लिकर शॉप हो, देसी लैंग्वेज में बोलते हैं ठेका हो किसी का, तो आप देखिए वो बंदा पैसे कमाता नहीं कमाता, आपको कहोगे बहुत पैसे कमाता है। क्योंकि वो बहुत पैसे इसलिए कमाता है क्योंकि इसकी डिमांड बहुत ज्यादा है और इसकी डिमांड खत्म नहीं होनी, चाहे ये चीज गलत हो, एथिकली गलत हो, मॉरली गलत हो, पर लीगल है। और अगर कोई चीज लीगल है और धड़ल्ले से चल रही है तो लोग इसके लिए पैसा खर्च करेंगे। और ये इंडस्ट्री भी इंपैक्ट नहीं होती हुई दिख रही, एटलीस्ट अगले पचास साल तो नहीं होने वाली। फिर कुछ और नशे का आ जाएगा तो देखेंगे, क्योंकि लोग नशा करना नहीं छोड़ेंगे। आज से पचास साल पहले भी लोग नशा करते थे, पचास साल बाद भी करेंगे।
So you can consider such companies जो ग्रो कर रही हैं, क्योंकि वो पैसा कमाएंगी, उनके शेयर्स भी भागेंगे। देखिए यहाँ पे कंसेप्ट क्या है, मैं ऐसी इंडस्ट्रीज की बात कर रहा हूं जो इंडस्ट्रीज लगातार पैसा बना रही हैं। अगर कंपनीज पैसा बना रही है उनके शेयर्स भी बढ़ते हैं। सो, आप ऐसे बिजनेसेस में इन्वेस्ट कर सकते हो। अगर आप अभी तक investor नहीं हो तो आप investment को समझिए, कंपाउंडिंग की पावर को समझिए। शेयर मार्केट में इक्विटी investment बहुत अच्छी investment मानी जाती है लॉन्ग टर्म के लिए। सो, आप अपनी फेवरेट कंपनीज में investment आज से शुरू कर सकते हैं। All you need is a demat account. आपको Free Demat Account का लिंक डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। आप एंजल वन पर जाके फ्री में अपना डीमेट अकाउंट खुलवा सकते हैं एंड वहां पर आप रेफर अर्न के थ्रू भी पैसे कमा सकते हैं। बहुत सारे लोग ऑलरेडी कमा रहे हैं। So open your free demat account. अब यहाँ पे समझते हैं तीसरी चीज क्या लिखी हुई है, रेंटल प्रॉपर्टी business. सी, अगर आपके पास खुद की प्रॉपर्टी है तो आपको समझ आ रहा है आप उसे रेंट पे दे सकते हो, चाहे वो कमर्शियल हो चाहे वो रेजिडेंशियल हो। अब जिन लोगों के पास अपनी प्रॉपर्टीज बन गई हैं, आप देखेंगे वो लगातार पैसा कमा रहे हैं। अब business किसी इंसान का कैसा चल रहा है, जॉब कैसी चल रही है, जो लैंडलॉर्ड है उसे कोई मतलब नहीं है, उसे रेंट चाहिए होता है। ये आप देखते भी होंगे कई सारे लोग रेंट पे रहते हैं, तो चाहे कोई भी सर्कमस्टांस चल रहा हो उनकी फैमिली में, उन्हें रेंट पे करना होता है। तो रेवेन्यू तो जनरेट होता रहेगा और ये इन्फ्लेशन एडजस्टेड होता है, क्योंकि हर साल हर ग्यारह महीने के बाद रेंट बढ़ता रहता है और इन्फ्लेशन के साथ साथ रेंट बढ़ता रहता है। तो ऐसे बिजनेसेस जिन्हें रेंटल इनकम आ रही है बहुत अच्छी, वो बहुत अच्छा पैसा कमा रहे हैं। सो मेरे हिसाब से ये भी एक ऐसा business है जो आप कंसीडर कर सकते हैं। हो सकता है आज आपके पास कोई ऐसी जगह ना हो जिसे आप रेंट पे दे सकते हैं, पर आज नहीं तो कल आप पैसा कमाएंगे। और आप अपनी प्रॉपर्टीज क्रिएट करने की तरफ ध्यान दीजिए, क्योंकि लैंड लिमिटेड है, इसके ऊपर हम आगे भी बात करेंगे। बट अगर आप पैसा जोड़ लेते हैं and if you purchase a good land या गुड प्रॉपर्टी जो आपको रेंटल इनकम कमा के दे सकती है, फोकस आपका जरूर उस तरफ होना चाहिए। नेक्स्ट, पेंट्स। कितनी सिंपल सी चीज है पेंट, बट आप देखो बिल्डिंग्स बढ़ती जा रही हैं। अब रेंटल होगा तो भाई कुछ टाइम बाद उसका पेंट भी खराब होगा, पेंट तो कराना पड़ेगा। अब चाहे किसी भी तरीके का इंफ्रास्ट्रक्चर हो, पेंट रिक्वायर्ड होता है। इसी तरीके से जो कंपनीज लीडिंग कंपनीज है इंडिया के अंदर, एग्जांपल एशियन पेंट, सन 2010 में एशियन पेंट्स का शेयर लगभग दो सौ रुपए का था। आज 2023 के अंदर तेरह साल के अंदर शेयर सत्ताईस सौ रुपए से ऊपर का है। सौ गुना से ज्यादा शेयर का प्राइस बढ़ गया, सौ गुना पिछले तेरह साल के अंदर। क्यों? क्योंकि एक बहुत बेसिक रिक्वायरमेंट है, पर ये बेसिक रिक्वायरमेंट के ऊपर लोग ध्यान नहीं दे रहे। आज भी मुझे ऐसा दिखता है, ऐसे कई बिजनेसेस हैं जैसे हम शेयर भी कर रहे हैं आपके सामने, जो आने वाले टाइम में रुकेंगे ही नहीं। पर सवाल सिर्फ ये है, क्या आप उन बिजनेसेस में इन्वेस्टेड हैं या सिर्फ उनके यूजर हैं? अगर आप यूजर हैं तो आप पैसा देते रहेंगे, और अगर आप investor हैं तो पैसा आपको मिलेगा। आप किस कैटेगरी में आना चाहते हैं कमेंट करके बताइए। You want to become a user और you want to become an investor. Finally ये मैंने आपको पेंट्स के ऊपर बताया, तो पेंट्स के ऊपर इंडिया की जो लीडिंग कंपनीज हैं, you can consider them. In fact paint की दुकान ही देख लीजिए, आपके आसपास अगर कोई पेंट की अच्छी दुकान है, वो इंसान पैसा कमा रहा है क्योंकि इसकी डिमांड है। तो छोटे लेवल से लेके बड़े लेवल तक अगर कोई business बहुत अच्छा है तो लोग उसमें पैसा कमाते हैं। आपकी क्या राय है आप बता सकते हैं। नेक्स्ट, Marriage and event planning, ये बहुत इंटरेस्टिंग है। मैं आपको एक यहाँ पे एक छोटा सा एक्टिविटी करते हैं। हो सकता है बहुत सारे लोगों की अभी तक शादी ना हुई हो या हो भी गई हो, तो मेरा सवाल ये है, आप अपनी शादी में कितना खर्च करने वाले हो या आपने कितना खर्च किया? आप देखेंगे, आप हैरान हो जाएंगे, एक आम आदमी जो मंथली कमा रहा है लगभग उसका 20 गुना अपनी शादी के लिए प्लान करता है। मतलब अगर कोई पचास हजार कमा रहा है तो वो प्लान करता है कि मैं दस लाख से अपनी शादी करूंगा। तो आप देखिए, वो फोन लेकर आ रहा है, जूता लेकर आ रहा है, कपड़ा लेकर आ रहा है, ये सारी इंडस्ट्रीज एक तरफ है और एक बार में जहां पे वो सौ गुना पैसा डाल रहा है, वो इंडस्ट्री कितना पैसा कमाएगी। सो, ये मैंने मैरिज एंड इवेंट प्लानिंग जरूर लिख दी है, बट मैरिज के अंदर सबसे पहले आता है वो कहाँ पे शादी करेगा। आजकल फाइव स्टार्स का चलन बहुत ज्यादा बढ़ गया, लोग फाइव स्टार प्रॉपर्टीज को प्रेफर कर रहे हैं, खासकर कोविड के बाद। तो क्या ऐसी कंपनीज हैं इंडिया के अंदर जो five star hotel chains run कर रही हैं? क्या आप उसके अंदर investor हैं? थिंक अबाउट दिस. आपको एक investor माइंडसेट लेकर आना पड़ेगा। इनफैक्ट अगर आप खुद का भी business शुरू करना चाहते हैं तो कितना बढ़िया business है। एक इंसान अपनी जिंदगी का एक बहुत बड़ा पैसा मैरिज में खर्च करने वाला है और वो इवेंट प्लानर को देने वाला है कि भैया मेरी शादी बहुत अच्छे से कराना, मुझे ये भी चाहिए, कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं चाहिए। और वहां पर बहुत पैसा बन सकता है। ये इंडस्ट्री बहुत प्रॉमिसिंग है, कम से कम अगले बीस साल तो मैं देख रहा हूं, क्योंकि सेलिब्रिटीज ने, Instagram ने, सोशल मीडिया ने लोगों के दिमाग में डाल दिया कि भैया शादी हो तो ऐसी हो, और लोग पैसा खर्च करते हैं। और पैसा खर्च करते हैं तो आपको business माइंडसेट अपना यूज जरूर करना है वहां पे कि पैसा खर्च कहां हो रहा है, क्योंकि पैसा बनेगा भी वहीं पे। नेक्स्ट, नेक्स्ट यहां पे लिखा हुआ है टायर business. तो भैया आज डीजल गाड़ी बंद हो जाए, पेट्रोल का कोई नया मॉडल आ जाए या इलेक्ट्रिक गाड़ियां आ जाए, कुछ भी हो जाए, अगर गाड़ी जब तक रोड के ऊपर चलेगी तब तक टायर चाहिए। तो आप टायर को बहुत छोटा business हो सकता है समझ रहे हो, बट आपके आसपास जो टायर शॉप्स हैं, क्या वो लोग पैसा कमा रहे हैं? अगेन business की बात करते हैं तो आप अपोलो की बात करो या एमआरएफ की बात करो या सीएट की बात करो, आप देखोगे ये कंपनीज लगातार पैसा कमा रही हैं। और अगर आप कम से कम देखो लॉन्ग टर्म होराइजन में देखें तो दस साल में आप एमआरएफ का शेयर प्राइस देखिए, क्या वो बढ़ रहा है? द आंसर इज यस, क्योंकि टायर बिकता जा रहा है। जब तक टायर बिकेगा, टायर घिसेगा, टायर बिकेगा, टायर घिसेगा, टायर बिकेगा। ये टायर इंडस्ट्री बहुत बड़ी इंडस्ट्री है। सो अगेन ये ऐसा business है जो बंद नहीं होगा। लोगों को ट्रांसपोर्टेशन चाहिए चाहिए ट्रांसपोर्टेशन चाहिए तो टायर चाहिए। तो आप समझ सकते हो ये business है जो फेल नहीं होना। नेक्स्ट एजुकेशन। आज माँ बाप चाहे कुछ भी करें, लोन पे पैसा ले आए, अपने बच्चे को स्कूल से नहीं निकालेंगे, स्कूल और कोचिंग सेंटर की फीस वो देंगे। एजुकेशन इंडस्ट्री इतनी बड़ी है, इसीलिए आपके सामने एग्जाम्पल है बायजू का, अनअकैडमी का, क्योंकि ऑनलाइन हो चाहे ऑफलाइन हो, एजुकेशन के लिए लोग पैसा खर्च करते हैं। तो अब कोई छोटा कोचिंग सेंटर आपके आसपास चल रहा हो, उसका ओनर भी पैसा कमा रहा है, या फिर कोई बड़े स्कूल का ओनर जिसके पास हजारों बच्चे आ रहे हैं वो भी पैसा कमा रहा है। तो छोटे से लेके बड़े लेवल तक एजुकेशन एक ऐसी चीज है जो बंद नहीं होगी। कोविड के टाइम पे भी जो ऑनलाइन एजुकेशन है उसे बहुत बढ़ावा मिला, क्योंकि एजुकेशन बंद नहीं हुई।
उसका मोड चेंज हो गया बट बंद नहीं हुई। सो, ये एजुकेशन इंडस्ट्री को आपको जरूर कंसीडर करना चाहिए। मतलब मैं तो सलाह देता हूँ लोगों को, अगर आपके पास पैसा अच्छा हो तो पहला तो स्कूल और दूसरा हॉस्पिटल। आप अगर ये क्रिएट कर देते हो ना, आपकी आने वाली पुश्तें सेव हो जाएंगी, क्योंकि हॉस्पिटल्स में भी लोग आना बंद नहीं करेंगे। लोगों को बीमारियां बढ़ती चली जा रही हैं, लोगों का लाइफस्टाइल खराब होता जा रहा है, बीमारियां बढ़ती चली जा रही हैं और लोग अपना इलाज कराने के लिए बहुत पैसा खर्च करते हैं। अगेन, अगर आप बीमार पड़ते हैं बाई चांस, भगवान ना करे आप बीमार पड़े, बट अगर आप बीमार पड़ते हैं, आप कौन से हॉस्पिटल में जाके अपना इलाज कराना चाहेंगे? क्या वो मैक्स हॉस्पिटल है? क्या वो फोर्टिस हॉस्पिटल है? क्या वो अपोलो हॉस्पिटल है? क्या वो मेदांता है? वो कौन सा हॉस्पिटल है? अगर आप नाम ले रहे हैं किसी अच्छे ब्रांडेड हॉस्पिटल का, तो आप ध्यान रखिएगा कभी भी घर में भी कोई बीमार पड़ेगा तो आप उन्हें वहीं लेके जाएंगे, और जब आप वहां लेके जाएंगे तो वहां पे लाखों रुपए का बिल आएगा। आप चाहे वो आप पे करें या आपका इंश्योरेंस कंपनी पे करे, वो एक अलग बात हो गई, पर पैसा तो वो हॉस्पिटल्स कमाएंगे। क्या आप उन बिजनेसेस में इन्वेस्टेड हैं? आप हो सकते हैं, आप मेदांता के ओनर बन सकते हैं अगर आपके पास उसके शेयर्स हो तो। आप उसके लिए आप एनालिसिस जरूर कीजिएगा अपनी, बट मैं आपको ये बता रहा हूं ऐसे बिजनेसेस जो फेल नहीं होंगे। सो हॉस्पिटल्स आपको क्या लग रहा है बंद हो जाएंगे? लोग आना छोड़ देंगे हॉस्पिटल्स में, इतने हेल्दी हो जाएंगे लोग हमारा एनवायरनमेंट देख के? अगर नहीं तो consider becoming an investor into hospital. आज अपना हॉस्पिटल हम नहीं खोल सकते, उसमें बहुत पैसा लगता है, बट एक शेयर तो खरीद ही सकते हैं, पैसा तो वहां पे भी बढ़ेगा। Think about it, logical decision आप ले सकते हो। और मैंने बताया आपको कुछ भी नहीं चाहिए यार, आपको सिंपली ऐसी अच्छी कंपनीज ढूंढनी है, आप उनके उनके शेयर्स खरीदने हैं। डीमैट अकाउंट मैंने आपको बता दिया, एंजल वन पे जाके फ्री में खुल जाता है और आपको कंपनीज भी मिल जाएंगी, सर्च कर सकते हो, जाके इन्वेस्ट कर सकते हो, शेयर्स खरीद सकते हो। Finally pharma companies. So Covid से तो हम देख ही रहे हैं कि फार्मा कंपनीज के शेयर्स भाग रहे हैं। क्यों भाग रहे हैं? क्योंकि भैया लोग दवाइयों पे इतने डिपेंडेंट हो गए हैं और आने वाले टाइम में आपको क्या लगता है फार्मा कंपनीज चलेंगी नहीं चलेंगी? फार्मास्यूटिकल का फ्यूचर बहुत ब्राइट है और इसीलिए फार्मा कंपनीज के शेयर्स भी भाग रहे हैं। इनफैक्ट आप इसे देख सकते हैं अपने आसपास भी बहुत सारी मेडिकल शॉप्स खुलती चली जा रही है, केमिस्ट की शॉप खुलती है ना, वो खुलती चली जा रही है क्योंकि लोगों को दिख रहा है उसमें पैसा है यार, उसमें मार्जिन है। और क्योंकि पैसा है मार्जिन है, एक्चुअल में होता क्या है, कोई भी दवाई होती है उसकी मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट बहुत कम होती है, आर एन डी में बहुत पैसा खर्च होता है और कंपनीज की ना यहाँ पे आप मनमानी समझ लीजिए, वो किसी भी दाम पे उस दवाई को बेच रहे हैं। तो अगर उनकी मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट दस रुपए की भी होगी, उनकी मर्जी है वो सौ का बेचे, दो सौ का बेचे, पाँच सौ का बेचे, आपका कोई कंट्रोल नहीं है। और अगर डॉक्टर ने प्रिस्क्राइब कर दी तो आपको वो खरीदनी पड़ती है क्योंकि आपको लगता है यार यही दवाई मेरे को फायदा देगी। तो ये इंडस्ट्री मुझे नहीं लगता कि किसी भी तरीके से पिटने वाली है या बंद होने वाली है, ये ग्रो ही करेगी। और यहां पर लोगों की जेब से पैसा निकलेगा। मैंने क्या बोला, पैसा जहां पर लोग खर्च कर रहे हैं वहां पर ध्यान दो, पैसा वहीं बनता है अगर आपको पैसा बनाना है तो। फाइनली हाउसिंग, अब लोगों की एक बहुत बड़ी समस्या है कि भैया अपना घर होना चाहिए। लोग अपने गांव छोड़ के शहरों में आ रहे हैं, शहर में अपना घर लेना है, घर तो चाहिए, जमीन लिमिटेड है, तो हाउसिंग बहुत ज्यादा ग्रो करता जा रहा है। अभी मैं रिसेंटली पढ़ रहा था कि हजारों करोड़ रुपए इंडियंस ने खर्च करे हैं दुबई में रियल एस्टेट खरीदने के लिए। दुबई में क्यों? क्योंकि वहां पे अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर है। सिमिलरली लोग अपने गांव की जमीनें बेचकर कहीं और जमीन ले रहे हैं, बट जो वहां पर बेच रहा है कोई ना कोई तो खरीद रहा है। आप यहां पर देखिए, इंडिया के अंदर जो मैक्सिमम प्रॉपर्टी है बहुत लिमिटेड लोगों के हाथ में है। इसका मतलब यह है कि बहुत कम लोग ऐसे हैं जो बहुत ज्यादा लैंड और रियल एस्टेट को ओन करते हैं। ज्यादातर लोगों के पास बहुत बड़ी-बड़ी जमीनें, घर नहीं होते, पर बहुत लिमिटेड लोग ऐसे हैं जिनके पास बहुत ज्यादा जमीनें हैं, बहुत ज्यादा रियल एस्टेट है। उसका एक सिंपल सा रीजन है उनका माइंडसेट। ये नहीं उनके पास पुश्तैनी पैसा था, कोई एक तो होता है जो शुरुआत करता है। धीरूभाई अंबानी ने भी शुरुआत करी, आ, आने वाली उनकी जो जनरेशन है वो उनके जो एक्शंस है, जो उनकी मेहनत है, उसका डेफिनेटली उन्हें फायदा मिल रहा है। सिमिलरली आज आप इस इंडस्ट्री को इग्नोर नहीं कर सकते। Again, are you an investor into housing? क्या आप अपना घर लेने की सोच रहे हो? इनफैक्ट ऐसी बहुत सारी रियल एस्टेट कंपनीज हैं, एग्जांपल डीएलएफ, ऐसी बहुत सारी और भी कंपनीज हैं, आप स्टडी कर सकते हो और आप उनके शेयर्स खरीद सकते हो। You can become an investor. ये मार्केट ग्रो करेगी, आप पैसा बनाओगे। सो, यहां पर हमने 10 बिजनेसेस डिस्कस करे हैं जो कभी फेल नहीं होंगे। नंबर 1, हमने यहाँ पे नंबर 10 से शुरू कर लेते हैं, हाउसिंग। नंबर 9 पे था फार्मा, नंबर 8 पे था हॉस्पिटल्स, नंबर 7 पर था एजुकेशन, 6 पर था tyre, fifth marriage and event planning, fourth paints, third rental property business, second alcohol and first tobacco. आपके हिसाब से अगले 10 सालों के अंदर आपको सबसे प्रॉमिसिंग इंडस्ट्री या business कौन सा लग रहा है, कमेंट करके जरूर बताइएगा। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी, इस वीडियो को शेयर कर दीजिए। फाइनली इसी तरीके की और पावरफुल वीडियोस देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए। I will see you in the next video. Till that time, you go self made and जय हिंद।